हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. कैसे हैं सब? I hope अच्छे होंगे। और आप सब सोच रहे होंगे कि ये सेकंड डे का वीडियो है, बट ऐसा नहीं है, ये हल्दी वाले दिन का ही वीडियो है। तो यहाँ पर मैं मेहंदी के लिए रेडी हो रही थी और बच्चों को भी रेडी कर दिया है। और ये देखिए, इन लोगों को मैंने अभी तो टॉप और जीन्स जो है वो पहनाई है, क्योंकि सुबह से ना ये लोग गाउन पहन के एकदम बोर हो गए थे, तो इसलिए मैंने बोला कि थोड़ा कंफर्टेबल ड्रेस इनको पहना दी जाए। और मैं तो साड़ी ही पहनने वाली हूँ <laughs> अभी जितने फंक्शन होंगे उन सब में। तो बस हम तीनों लोग निकल आए हैं। अब जहाँ पे मेहंदी हो रही है वहाँ पर आ गए हैं। और ये देखिए, दुल्हन को मेहंदी जो है वो लगना स्टार्ट हो गई है। तो तीन लोग लगे हुए हैं इनको मेहंदी लगाने के लिए, <laughs> दो लोग हाथों में लगा रहे हैं। अभी बस थोड़ी देर पहले ही स्टार्ट हुई है मेहंदी, थोड़ा सा पाँच दस मिनट बस लेट हो गई हूँ मैं, ज़्यादा नहीं हुई हूँ। और यहाँ पर साथ में मेरी जो बुआ जी हैं वो बैठी हैं, मेरी मम्मी बैठी हैं। ये हैं हमारे घर के छोटे से कान्हा <laughs> जो लेटे हुए हैं, शायद इसका मूड ऑफ है, फेस से देख के लग रहा है। और बाकी सब लोग देखिए मेहंदी लगवा रहे हैं, कोई वेट कर रहा है कि पहले लग जाए। वैसे तो हैं यहाँ पर पांच लोग I think थे मेहंदी लगाने के लिए, लेकिन फिर भी लोग जो हैं वो ज़्यादा हैं तो वेट करना पड़ रहा है मेहंदी लगवाने के लिए। और दो लोग बिजी हैं। और बाकी यहाँ पर देखिए लेडीज़ गाना गा रही हैं, डांस हो रहा है।
दोनों को नजर लग जाएगी, किसी को नजर ना लगे।
दोनों के लग।
अरे भगवान सब खुश रहे। चलो कितने पैसे, कितने पैसे कितने पैसे
ऐसे ठीक है।
पीना न जाने मठा मांगती
तो मेहंदी लगने में ना काफ़ी टाइम लग गया था सबको, और हमें लग रहा था एक से दो घंटे में मेहंदी वाला प्रोग्राम जो है वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि सेम डे पे संगीत भी है, मतलब ये नाइट में होना था, लेकिन संगीत को जो है वो ज़्यादा ही लेट हो गया है मेहंदी की वजह से। और बस देखिए अब सब लोग ड्रेस चेंज करके, और यहाँ पर संगीत का जो ड्रेस कोड है ना वो गोल्डन और ब्लैक था, तो कुछ लोग ब्लैक कुछ लोग गोल्डन।
और कुछ लोग वाइट में भी दिखेंगे, बट ऐसा नहीं है कि सब लोग सेम ब्लैक ब्लैक में ही दिखने वाले हैं या गोल्डन में ही, जिसका जो मन है वो सबने पहन लिया है। और मैंने ब्लैक नहीं वियर किया है, मैंने थोड़ा नेवी ब्लू में मतलब वियर कर लिया है और सेम अपने हस्बैंड का भी ड्रेस करा दिया था, तो उनका भी नेवी ब्लू का कुर्ता है। अभी वो दिख नहीं रहे हैं, वो कहीं गए हुए हैं। अभी तो फ़िलहाल हम ही लोगों की एंट्री हुई है, क्योंकि क्या हुआ है ना, मेहंदी का जो फंक्शन है वो लेट चलने की वजह से सब लोग को लेट हो रहा है रेडी होने में। तो हम लोग तो फ़िलहाल आ गए हैं, लेकिन अभी बहुत लोग जो हैं वो नहीं आए हैं, थोड़ा टाइम लगेगा सबको आने में। और यहाँ पर दुल्हन की जो मेहंदी है उसको सूखने में थोड़ा टाइम लग रहा है, तो इसलिए यहाँ पर डांस चल रहा है। अभी वो लोग भी रेडी होकर के आएंगे। अभी मैं आपको टाइम बता दूं, साढ़े आठ जो है वो बज रहे हैं और बच्चों को सुलाने का टाइम हो रहा है। तो मैंने कहा चलो थोड़ा बहुत तुम लोग खा लो। मैं खाना खिलाने के लिए लाई थी, लेकिन उन लोगों ने आइसक्रीम देख ली, तो फिर आइसक्रीम खाए बिना तो वो मानने नहीं वाले हैं, तो उन्हें आइसक्रीम दिला दी है। और यहाँ पर फिर सारे फैमिली मेम्बर्स का चल रहा है फ़ोटोशूट, क्योंकि अभी फिर ये लोग रेडी होने जाएंगे, मतलब दूल्हा दुल्हन रेडी होने जाएंगे, ड्रेस चेंज करेंगे, तो इसलिए सब लोगों ने उसमें भी फ़ोटो जो है वो क्लिक करवा ली है। और बाकी थोड़ा ठंड भी है तो यहाँ पे आग वगैरह भी जल रही है, जिसको ज़्यादा ठंड लगे वो आके यहाँ पर खड़ा होके खाना खा सकता है। डांस भी चल रहा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ stage में dance हो रहा है, जिसका मन कर रहा है जहाँ वो सब dance भी कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं बहुत अच्छे से। और हम लोग भी फिर stage में आ गए थे, बहुत एंजॉय किया है। रात में तो काफ़ी देर तक जगे हैं, साढ़े ग्यारह बारह बज गए थे हम लोग वहाँ से आए हैं और फिर सीधे सो ही गए हैं। सुबह ही आँख खुली है, रात में तो बिल्कुल भी आँख भी नहीं खुली कि कितना बज रहा है क्या। और अभी मैं आपको टाइम बता दूं, साढ़े सात हो रहा है, साढ़े सात बजे मैं उठी हूँ। और अभी थोड़ा धूप जो है वो अच्छी खासी आज निकली है, कल उतना अच्छा धूप नहीं था, लेकिन आज काफ़ी तेज़ भी है धूप, तो ठंड का भी कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि जो भी ड्रेस हम पहनने वाले हैं शादी में उसमें हम स्वेटर शॉल तो लेने नहीं वाले हैं। तो मेरे को ना ठीक ही लग रहा था कि चलो धूप है, ठंड नहीं लगेगी।
फ्रेंड्स, हम सब जानते हैं आजकल की पॉल्यूशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और हमें कहीं ना कहीं पता है कि जो पॉल्यूशन है वो उससे हमारी skin में प्रॉब्लम आती हैं। लेकिन रिसेंटली अभी मैं इकोनॉमिक टाइम का एक आर्टिकल पढ़ रही थी और उसको पढ़ के मुझे एकदम शॉक लगा है कि एयर पोल्यूशन की वजह से हमें सीरियस skin प्रॉब्लम भी हो सकती हैं। इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग एयर पोल्यूशन के जो डस्टी पार्टिकल्स होते हैं ना, वो हमारी skin में बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं और डैमेज करते हैं, जिससे हमें acne, pores, skin wrinkles, pigmentation, ये सारी प्रॉब्लम जो है वो फेस करनी पड़ती हैं। और आजकल ऐसा भी नहीं है कि हम घर से बाहर निकले कुछ हमारा काम चल सकता है, वो तो बिल्कुल भी पॉसिबल ही नहीं है। किसी को कम किसी को ज़्यादा, लेकिन बाहर तो जाना ही पड़ेगा। तो इन सब प्रॉब्लम से बचने के लिए मेरे पास एक बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है आप सभी के लिए, और वो है nature sure का pores and mark premium facial oil.
मैं आपको बता दूं ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल प्रोडक्ट है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। पॉल्यूशन से होने वाली सारी प्रॉब्लम से ये आपको प्रोटेक्ट भी करेगा, आपके स्किन प्रॉब्लम के लिए एक अच्छा सॉल्यूशन है और मैन वुमेन कोई भी इसे यूज़ कर सकते हैं पिंपल्स को कंट्रोल करने के लिए और अपने स्किन के डिसऑर्डर को। और आपके इनलार्ज Pores जो होंगे उसको भी ये सही कर देता है, फाइन लाइंस को भी आपके सही कर देता है। आपको डेली रूटीन में आप इसे यूज़ कर सकते हो बड़े ही आराम से। और इसमें ना moringa ओलिफेरा है जो एक नेचुरल हर्ब है, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं। आयुर्वेद में भी इसका काफ़ी यूज़ किया जाता है। इसमें अच्छी क्वांटिटी में vitamin A, C, calcium, potassium होता है जो हमारी स्किन को pimples, mark, open pores, UV rays जैसी प्रॉब्लम से प्रोटेक्ट करता है। आप भी ये प्रोडक्ट मंगवाना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से ऑर्डर कर सकते हैं।
रूम से ना व्यू भी बहुत सुंदर है, तो आप लोग भी देख लीजिए। और अभी हम बस ब्रश करके नहाने ही जा रहे थे तो हुआ ये कि पानी ख़त्म हो गया। तो बस ब्रश तो हम लोग ने कर लिया है, लेकिन अभी नहाना धोना जो है वो रह गया है। मैं सोच रही थी सीधा नहा करके ही बाहर निकलूँ रूम से, बट नहीं हो पाया। बट कोई बात नहीं, ब्रश कर लिया है। अब हम लोग जा रहे हैं दूसरे वाले रूम में, वहाँ पर सब लोग हैं। इसमें अभी हम ही लोग थे, बाकी इस वाले रूम में ना कोई भी नहीं था विला में। तो दूसरे विला में जा रहे हैं और वहाँ पे सारे फैमिली मेम्बर्स हैं। तो चलिए सबसे मिलवाते हैं और देखते हैं कि वो लोग अभी सुबह सुबह क्या कर रहे हैं, उस वाले विला की क्या सिचुएशन है। तो थोड़ा थोड़ा दूर है, हमें लगता है शायद आधा किलोमीटर तक होगा, पता नहीं, बिल्कुल आइडिया नहीं है। तो चलिए हम लोग आ गए हैं दूसरे विला में और यहाँ पर देखिए सब लोग बैठे हुए हैं। पहले तो टिमटिम दिखी, फिर ये मेरे देवर हैं और बाकी मेरे को लग रहा था कि पता नहीं सब लोग सो रहे होंगे, बट ऐसा नहीं है, यहाँ पर सब जग गए हैं।
नंबर आप मेरा याद है आपको?
Zero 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 zero.
हाँ।
मैंने तो सोचा था ना कि सब लोग बढ़िया रजाई में घुसे होंगे, लेटे होंगे, बातचीत हो रही होगी यहाँ, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ तो एकदम उल्टा है, सब लोग नहा धो के यहाँ रेडी होने लग गए हैं क्योंकि शादी जो है ना वो दिन की है, इसलिए सब लोग जल्दी रेडी हो रहे हैं। बारह बजे से स्टार्ट हो जाएंगे सारे प्रोग्राम और नौ तो बज गए थे ऐसे ही। तो सब लोग यहाँ पर, कुछ लोग नहा चुके हैं, कुछ लोग रेडी हो रहे हैं और कुछ लोग अभी सो भी रहे थे। तो अभी हम लोग फिर जा रहे हैं ब्रेकफास्ट के लिए। ब्रेकफास्ट एक अलग जगह पे है, ये वाले हॉल में। तो क्योंकि बच्चे जो हैं अगर सुबह सुबह उनको कुछ खिलाओ पिलाओ नहीं, वैसे यहाँ पर क्या है कि वैसे तो आयना यशी को मैं मिल्क दे देती हूँ सुबह, बट यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। वैसे मैंने सुबह हस्बैंड को भेजा था, वो लेकर के आ गए हैं मिल्क, थोड़ा दूर जाना पड़ता है, बट गर्म होने में टाइम लगा। फिर मैंने कहा चलो थोड़ा जब ब्रेकफास्ट रेडी है तो करवा देते हैं ब्रेकफास्ट, और उसके बाद ये रहेगा कि दो घंटे तक बच्चों से मैं फ्री रहूँगी, बिल्कुल परेशान नहीं करेंगे ये लोग। और
फिर वहाँ से आने के बाद ब्रेकफास्ट करने के बाद ना फिर मैंने ड्रेस चेंज कर दिया क्योंकि वो मेरा नाइट सूट था और हम आ रहे थे यहाँ पे, तो यहाँ पर क्या है वो नाइट सूट थोड़ा हैवी हो जाएगा <laughs> और मुझे नहीं मालूम था कि यहाँ पर जो है स्विमिंग ड्रेस जो है वो मिलेगी, ये मुझे आइडिया नहीं था, तो इसलिए मैं सूट चेंज करके आ गई थी क्योंकि वो बहुत हल्का है, तो अगर गीला भी होता ना तो वो जल्दी सूख जाता है। लेकिन यहाँ पर स्विमिंग ड्रेस थी और बहुत ही अच्छा लग रहा था। और आयना और यशी तो इतनी ज़्यादा एक्साइटेड हैं, मतलब देख के ही swimming pool उनको लग रहा है बस सीधे कूद जाओ, बट उनकी ड्रेस जो है वो मैंने चेंज करवाई। चार से पाँच मिनट लगे सबको चेंज करने में और इन लोग ने तो आते ही कूद गई हैं मेरे को, बट ये लग रहा था ना स्लिप नहीं हो जाए <laughs> यशी को, तो आप देख लीजिए। बट सीढ़ियाँ वगैरह है ना तो थोड़ा सा डर लगता है क्योंकि पानी है, स्लिप हो जाएंगे तो चोट लग सकती है। और मैंने क्या किया, मेरे को आज हेयर वॉश कर रहे थे, मतलब मैं तीन दो दिन यहाँ रही हूँ ना, <laughs> दोनों दिन मैंने हेयर वॉश किए हैं। और मैं शैम्पू का पैकेट जो है ना मेरे पास पाउच, वो ही ले करके वहाँ चली गई थी और मुझे आइडिया नहीं था कि पता नहीं इसमें वॉश करते हैं कि नहीं। मैंने सोचा चलो इसी में वॉश कर लेंगे <laughs> लेकिन उन्होंने मना कर दिया था कि नहीं यहाँ पे वॉश नहीं करना है आपको। फिर मैं पैकेट तो लेकर के आई थी ना, और फिर वहाँ पे था बाथरूम वगैरह था, तो वहाँ पर फिर मैंने वॉश कर लिए हेयर। उसके बाद फिर मैं swimming pool में आ गई हूँ। और रूम में जो पानी ख़त्म था ना, तो हमने सोचा यहाँ आ गए हैं तो और ही अच्छा है, चारों ने एक साथ ही नहा लिया, वरना रूम में नहाते ना तो एक एक करके टाइम ज़्यादा लग जाता, और यहाँ पे हमारा टाइम जो है वो बच गया है। तो अच्छा डिसीजन था हमारा यहाँ आने का, क्योंकि पहले हम सोच रहे थे कहीं ऐसा ना हो कि उधर जाएं, क्योंकि थोड़ा सा ना रूम से दूर है ये, लग रहा था कहीं ऐसा ना हो जाए लेट हो जाए हम लोग वहाँ पे जाने में, लेकिन सही था डिसीज़न, चारों ने एक साथ नहा लिया तो टाइम भी बच गया। अब सीधे हम लोग नहा लिए हैं और हेयर वॉश भी मेरे हो गए थे, तो बस रूम में जा कर के सीधे हम लोग रेडी होने वाले हैं। और सबसे पहले मैंने बच्चों को रेडी किया है, तो ये देखिए यशी को मैंने लहंगा पहनाया है, कैसी लग रही है कमेंट करिएगा मुझे <laughs> मुझे तो बहुत क्यूट लग रही है इस लहंगे में। और आयना को भी लहंगा ही पहनाया है। यहाँ पर मम्मी जी हैं।
हाँ, खुले बाल ज्यादा अच्छे लगते हैं।
हाँ।
अब इनको बता दो रिएक्शन ये देंगी।
हाँ सुनो, अभी तुम्हारी ननद निकलेगी ना तो उधर करेंगे सरप्राइज रिएक्शंस देने अपने को,
हाँ।
हाँ
हैं?
ठीक है
ठीक है।
इसके बाद पूरा
ये मैं करूंगी।
और ऋषि भैया का भी लो, देखो पगड़ी मैचिंग मैचिंग हमारे ऋषि भैया का है।
हाय करो दी खुशी।
Hello hello subscribers, subscribers
Hello hello friends, hello
video डालेगी।
hi.
हाँ
हाँ, वो पूरा एपिसोड बनाएगी क्यों है?
हाँ पूरा ब्लॉग आएगा ना दो तीन। तो आप लोग मेरा भी लुक देख लीजिए मैं कैसे रेडी हुई हूँ। मैंने बहुत लाइट कलर की साड़ी जो है वो पिक की थी शादी वाले दिन के लिए, क्योंकि दिन का फंक्शन था ना, और डार्क कलर मैंने मेहंदी में और Sangeet में ना पहन लिए थे, तो मैं, मेरा मन था कि मैं लाइट कलर का ही कुछ पहनूंगी। और यहाँ पर ना बिंदी थोड़ी सी मैंने अलग लगा ली थी, तो वही बुआ जी बोल रही थी कि स्टोन वाली लगा लो, और वो बहुत अच्छी लग रही थी। और यहाँ पर दुल्हन भी पूरी तरह से रेडी हो गई है और बहुत सुंदर लहंगा लग रहा, बहुत ही प्यारा मतलब मेकअप हुआ है, बहुत प्यारी लग रही थी। और बस अब दुल्हन को <laughs> लेकर के हम लोग चल रहे हैं।
और बस थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि तीन चार लोग हैं गाड़ी में के लिए, बाकी अभी गाड़ी जो है वो दोबारा से आएगी तो जो बाकी के लोग हैं वो बाद में जाएंगे। तो अभी मैं रुक गई हूँ और दुल्हन जा रही है <laughs> वहाँ पे जहाँ पे शादी होनी है, क्योंकि अभी तो हम लोग रूम पे ही थे, अभी बुआ लोग हैं वो लोग बैठेंगी पहले। चलिए फिर आप सभी को बारात भी दिखाती हूँ। बारात आ गई है और बहुत भीड़ है यहाँ पर। मैं सोच रही थी पहले थोड़ा सा पास में जाके व्लॉग बना लूँ, लेकिन काफ़ी लोग थे और बहुत डांस करते हुए आ रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। मैंने सोचा चलो उसको डिस्टर्ब नहीं करते हैं, दूर से ही शूट कर लेते हैं, तो फिर मैं पास से नहीं गई थी। और यहीं से आपको जूम करके दिखा देती हूँ। देखिए सब लोग डांस कर रहे हैं, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। हम तो लड़की की साइड से थे ना, लेकिन मेरा भी मन कर रहा था यहाँ पे घुस के डांस करने का, बट थोड़ा बहुत करेंगे बाद में, अभी तो फ़िलहाल नहीं, अभी तो बारात को आने देते हैं। बाकी इधर के लोग हैं सब, ये देखिए मेरे हस्बैंड जी इधर भी डांस कर रहे हैं, काफ़ी लोग फ़ोटोशूट में बिज़ी हैं, काफ़ी लोग कुछ बातें कर रहे हैं, तो बस इसी तरह सब बिज़ी हैं। और उसके बाद फिर मैंने ना थोड़ी फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करवा ली थी। मैंने कहा चलो बाद में पता नहीं टाइम मिले कि ना मिले, बिज़ी हो जाएं सब लोग, तो मैंने थोड़ा बहुत फ़ोटोशूट जो है भी कराई थी। और डांस करने का ना बहुत ज़्यादा मन कर रहा था, बट मैं नहीं करी थी, क्योंकि अगर कोई और करने लगता ना फिर मैं करती, लेकिन इधर का कोई कर ही नहीं रहा था, फिर मैं ही कर रही थी।
नहीं कितना नहीं है आपको, आप बैठिए पहले इस साइड पैर कीजिए, फिर टच करना है आपको भैया, आप आपको डाउन होना है, बाकी बोल रहे कि वो वो नीचे ही हो रहा है फिर। हाँ जी ने बोला नीचे ही कर रहे हैं। अरे मैं उठाता हूँ।
अब बारात का welcome होगा, तो यहाँ मेरे बड़ी मम्मी जी बड़े पापा जी इनका welcome कर रहे हैं। और हमारे यहाँ पर ऐसा है कि दूल्हे को गोद में उठा करके ले जाया जाता है अंदर, तो अभी मेरे जो देवर है वो इन्हें गोद में उठाएंगे। और यहाँ पे ना यही पैर छूने लगे थे, बट मम्मी जी पापा जी को पैर छूने होते हैं दामाद के, तो बस उन्होंने दोबारा से पैर छुए और अब इनको देखिए गोद में उठाया जाएगा।
कर लो भैया, ऋषि तुम्हारे हाथ कपा रहे हैं, ऋषि तुम्हारे हाथ कपा रहे हैं। दो चार को और बुला लो।
आज के व्लॉग को करूँगी यहीं पे एंड। व्लॉग कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिएगा।